Hello everyone, welcome back to Topper Brains. आज Shillong The Rock Capital of India का क्वेश्चन आंसर्स को हम लोग कंप्लीट कर लेंगे। ये चैप्टर का एक्सप्लेनेशन मैंने करवा दिया है, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा और प्लेलिस्ट में आप जब जाएंगे तो प्लेलिस्ट विजिट कीजिए और वहाँ पे आपको सारे चैप्टर्स मिल जाएंगे इस बुक के। साथ ही साथ एनरिचमेंट रीडर भी मैंने कराया है और अभी स्टार्ट किया है तो और भी करा रहा हूँ मैं सारा चैप्टर्स, तो उसका भी सेपरेट प्लेलिस्ट है एनरिचमेंट रीडर का, तो आप जा करके प्लेलिस्ट चेक कीजिए, उसमें सारे वीडियोस आपको मिलेंगे। एक्सप्लेनेशन भी देखिए, बहुत ही शानदार चैप्टर है ये। और इसका हम लोग स्टार्ट करते हैं अभी एमसीक्यू से। तो चैनल पे आप नए हैं तो सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो को लाइक कीजिए और सारे दोस्तों को शेयर कीजिए ताकि सबको मदद मिल पाए। चलिए स्टार्ट करते हैं। For what, for what did Shillong enter Guinness Book of World Records? Largest guitar ensemble के वजह से उसको गिनीज बुक में एंट्री मिला था। Question number two, which state is Shillong the capital of? किसका कैपिटल है? मेघालय का। Which blues rock band was the first to represent India? मतलब बाहर में पूरे वर्ल्ड में इंडिया को रिप्रेजेंट कौन सा बैंड किया था सबसे पहले ब्लूज रॉक में? तो वो है Soulmate. Other than music, music के अलावा what is the greatest passion of Shillong? Shillong का और भी कौन सा सबसे ज़्यादा लोकप्रिय चीज़ है वहाँ पर, पैशन, वहाँ का सब कोई पसंद करते हैं लोग, वो है फुटबॉल। तो चलिए हम लोग अब क्वेश्चन आंसर्स को स्टार्ट करेंगे। इसमें आपको think and answer, valuate answer सब कुछ मिल जाएगा, इसीलिए चैनल को आप सपोर्ट कीजिए, आपको सारे क्वेश्चन आंसर्स मिलेंगे। और अब ये बुक तो ख़त्म ही हो गया है, क्लास एट्थ का भी सारा ऑलरेडी अपलोडेड है। मैंने ये चैनल स्टार्ट ही किया था क्लास एट से, क्लास एट का स्टार्टिंग किया था मैंने, तो आपको सारे वीडियोस क्लास एट में भी मिलेंगे। और आपको बस इतना इन्फॉर्म करना है मुझे कमेंट करके कि कोई चैप्टर अगर चेंज हो गया है, अपडेट हो गया है, क्वेश्चंस चेंज हो गए हैं, तो ज़रूर मुझे बताइएगा कमेंट करके, मैं न्यू वीडियो बनाने का कोशिश करूँगा। तो अभी हम लोग स्टार्ट करते हैं पहला क्वेश्चन के साथ। वेयर is Shillong? Shillong है कहाँ? तो चैप्टर हम लोग पढ़ लिए हैं तो आपको अच्छे से पता हो चुका होगा कि शिलोंग कहाँ है और किसकी राजधानी है। डिस्क्राइब इट्स जियोग्राफिकल लोकेशन, इसका जियोग्राफिकल लोकेशन बताना है कहाँ पे है। Shillong is the capital city of Meghalaya. Meghalaya जो स्टेट है जो कि हमारे नॉर्थ ईस्ट इंडिया में सिचुएटेड है, तो उसका कैपिटल कौन है? मेघालय का capital Shillong. Shillong is the capital city of Meghalaya and it is situated in north eastern part of India at an elevation, मतलब ऊंचाई, at an elevation of 1500 metres above the sea level. Sea level से 1500 मीटर की ऊंचाई पर ये जो शिलोंग है, हिल स्टेशन एक, ये स्थित है।
Question number two, how did the city gets its get its name? ये जो सिटी है इसका शिलोंग नाम कैसे पड़ा? The name Shillong was adopted due to the villages village location below the Shillong peak. वहाँ जो शिलोंग का पहाड़ी है उसके जस्ट नीचे ही ये जो शिलोंग शहर का जो जगह है वो स्थित था, लोकेशन था इसका, ये लोकेटेड था वहाँ पहाड़ के नीचे, और उस पहाड़ का नाम ही शिलोंग था, इसीलिए इस गांव का भी नाम शिलोंग पड़ गया और अब ये सिटी बन चुका है। Write short note on Soulmate. Soulmate क्या है? Soulmate is a blues rock band from Shillong and was the first to represent India at the prestigious International Blues Challenge in Memphis in 2007. तो सोलमेट क्या है? ब्लूज रॉक एक बैंड है, म्यूजिक बैंड है शिलोंग का, जो कि पहला बैंड है जो इंडिया को, भारत को रिप्रेजेंट किया था। प्रेस्टिजियस जो बहुत ही नामी गिनामी इंटरनेशनल ब्लू चैलेंज हुआ था मेम्फिस में 2007 में, वहाँ भारत को यह रिप्रेजेंट किया था Soulmate band, okay, blues band. Since then they have become one of the most respected musical acts in the country. तो तब से ही ये जो, अ, म्यूजिकल, अ, ये है, म्यूजिकल जो बैंड था ये सोलमेट, इसको बहुत ही रेस्पेक्ट मिला था और रेस्पेक्टेड म्यूजिकल एक्ट बन गया था ये कंट्री में तब से। The band is primarily made up of Rudy Wahlang. Rudy Wahlang का मतलब उसमें क्या क्या आता है? गिटार, वोकल्स और song writer. Rudy Wahlang and Tipriti Tips Kharbangar, जिसमें आता है क्या है? वोकल्स और गिटार। तो ये दो चीज़ है, रूडी वलंग और टिपरिटी टिप्स खरबंगर, ये दो चीज़ आता है इस बैंड में। Although they frequently team up with session season musicians when on tour, और ये टीम अप करता है सीजन म्यूजिशियन के साथ जब भी कोई टूर करना होता है, तो म्यूज़िक का टूर करना होता है, जा कर के कहीं पे टूर करके म्यूज़िक का शो करना होता है, बैंड अपना काम करती है। तो आप अगर आपका, आ, क्वेश्चन जो है वो कम मार्क्स का पूछा जाए, दो मार्क्स का पूछा जाए, तो आप बस इतना ही लिखेंगे तो भी चलेगा, ओके। लेकिन अगर ज़्यादा मार्क्स का पूछा जाए तो आप ये पार्ट भी ऐड करेंगे, ठीक है। तो आपके पास दोनों ऑप्शन है, आप चाहें तो पूरा ही लिख सकते हैं, कोई प्रॉब्लम नहीं है। क्वेश्चन नंबर फोर है, which three aboriginal hill communities have coexisted in Shillong for ages. सदियों से शिलोंग में सबसे पुराना, मतलब थ्री एब ओरिजिनल मतलब वहाँ के वासिंदे कौन है, तीन जनजाति कौन है, aboriginal hill communities. Aboriginal का मतलब वहाँ का वासिंदा, वहाँ का रहने वाला, वहाँ का निवासी।
तो वो तीन कौन सा कम्युनिटी था? खासीज, गारोज एंड जैंतियाज। ये तीन एब ओरिजिनल हिल कम्युनिटीज़ थे वहाँ के। तो ये आंसर आप पूरा करेंगे, यहाँ डॉट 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 दे दिया है मैंने, तो ये पूरा करेंगे। Khasis, Garos and Jaintias are the three aboriginal hill communities have coexisted in Shillong for ages. Question number five है, what makes Shillong a must visit place? Shillong को एक मस्ट विजिट प्लेस क्या बनाता है? ऐसा कौन सा चीज़ है जो शिलोंग को मस्ट विजिट बनाता है कि वहाँ विजिट करना ही चाहिए? It's not just the music and cultural diversity that makes Shillong a must visit place. सिर्फ वहाँ का म्यूजिक और जो वहाँ का कल्चरल डाइवर्सिटी है वही नहीं है जिसके लिए आप शिलोंग विजिट करो, कुछ और भी है। क्या है? From the pristine Umiam lake. Pristine का मतलब क्या होता है? आर पार दिखने वाला, एकदम crystal clear. From the pristine Umiam lake, एक लेक है जिसका नाम है उमियम लेक, टू माउलिन नोंग। तो उमियाम लेक से माउलिन, मा-, माउलिन नोंग तक, जो कि एशिया का क्लीनेस्ट विलेज माना जाता है। कहाँ तक? मौसिन राम तक। मौसिन राम जो है वहाँ सबसे ज़्यादा बारिश होता है पूरा दुनिया में, पूरा अर्थ में, ठीक है। पूरा अर्थ का भी देखो तो और कोई जगह नहीं है जो इससे टक्कर ले सके बारिश के मामले में। इसीलिए इसको कहा जाता है the wettest place on the earth. सबसे भीगा हुआ ये जगह होता है Mawsynram. Shillong is surrounded by some of the most beautiful sights you will ever see. Shillong में, शिलोंग मतलब शिलोंग में चारों तरफ मतलब इतना ब्यूटीफुल साइट्स है, शायद ही आप कभी देखे होंगे। तो इसीलिए इसको ये सारी चीज़ें जो है म्यूज़िक और कल्चरल डाइवर्सिटीज़ के अलावा भी इसके सब पास इतना सारी चीज़ें हैं कि आपको वहाँ पे विज़िट करना ज़रूरी हो जाता है। मतलब विज़िट करने वाला जगह ही है ये, छोड़ने लायक है ही नहीं। तो आप सबको भी जब कभी मौका मिले तो आप ज़रूर शिलोंग का प्लान बनाइए और शिलोंग घूम करके आइए, एंजॉय कीजिए वहाँ का डाइवर्सिटी, वहाँ के खासी लोगों से मिलिए, है ना, वहाँ उनका कल्चर देखिए और हमसे शेयर ज़रूर कीजिएगा, ठीक है। अच्छा लगेगा मुझे, क्योंकि ये चैप्टर पर्सनली मुझे बहुत अच्छा लगा और मुझे भी बहुत इच्छा है कि मैं भी शिलोंग विज़िट कर रहा हूँ एक बार। अगर मैं करूँगा तो ज़रूर मैं आप सबको बताऊँगा। ए थ्री का वन, ये एक्सट्रैक्ट है, बुक से लिया गया, जिसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया। The most unique part of the Khasi society is its matrilineal nature. Khasi society का जो एक खास बात है वो है इसका मैट्रिलिनियल नेचर, ठीक है। इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। What do you understand by matrilineal. अब मैट्रिलिनियल का मतलब क्या है? मैट्रिलिनियल का मतलब मैंने बताया था चैप्टर एक्सप्लेनेशन के दौरान, फिर से मैं बता रहा हूँ, आप मेरा वॉइस ज़रूर सुनिए, वॉइस सुनना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। बिना वॉइस सुने आप लोग सिर्फ कॉपी करने लग जाते हैं, ये बहुत गलत बात है। तो वैसे बच्चों को मैं बोलना चाहता हूँ कि आप मेरा वॉइस ज़रूर सुनिए, मैं क्वेश्चन आंसर समझाता भी हूँ। आप चैप्टर नहीं भी देखें तो भी क्वेश्चन आंसर सुन करके आप चैप्टर कंप्लीट कर सकते हैं, ऐसा भी है। Matrilineal, matrilineal means the mother is the head of the family. Matrilineal जो कल्चर है इसमें हेड कौन रहता है? मदर हेड रहती है। हमारे कल्चर में क्या है?
फादर हेड रहते हैं। लेकिन ये खासी जनजाति जो है वहाँ पे खास करके वो लोग फॉलो करते हैं इसको, मैट्रिलिनियल कल्चर को। तो शिलोंग में ये है matrilineal culture. And her surname is passed on to the children. और मदर का जो सरनेम है, मदर का जो नाम का टाइटल है, वही बच्चों को ट्रांसफ़र होता है, बच्चों को मिलता है। जैसे हम लोग यहाँ पे क्या होता है, फादर का जो नाम है उसका, फादर का जो टाइटल है वो बच्चों को मिलता है। फादर अगर महातो है तो उसके बच्चे का नाम में भी महातो लगेगा, है ना। तो ठीक वहाँ पे मदर का जो नाम है, अगर मदर वहाँ पे प्रसाद है तो उसकी बच्चे जो होंगे उनके बच्चे का नाम में भी प्रसाद लगेंगे, ठीक है। फादर का वहाँ पे नहीं चलता है। आफ्टर वेडिंग, वहाँ शादी होने के बाद क्या होता है, after wedding the groom shifts to the bride's house. Wedding के बाद, शादी के बाद जो है ग्रूम मतलब दूल्हा जो है वो दुल्हन के घर जाती है। यहाँ उल्टा ही होता है, ठीक है, दुल्हन नहीं विदाई होती है, यहाँ पे दूल्हा विदाई होकर चला जाता है। And assumes the bride's family surname, और दुल्हन का जो फैमिली का जो नाम है, सरनेम है, उनका टाइटल है, वो उसको मिल जाता है, उसको वो अपनाता है। अब क्वेश्चन नंबर बी क्या है, how is wedding in Khasi society different. Khasi society का वेडिंग क्यों डिफरेंट है, अभी अभी मैंने जो बताया वही आंसर इसका है। In Khasi society the groom shifts to the bride's house. इसमें दूल्हा जो है वो दुल्हन के घर विदाई होके चला जाता है। And assumes the bride's family surname, और ब्राइड का मतलब दुल्हन का जो फैमिली का सरनेम है, जो टाइटल है उनका, वो उसको अपनाना पड़ता है आफ्टर वेडिंग। तो यही खास बात है खासी जनजाति का, खासी सोसाइटी का। क्वेश्चन नंबर सी है, what happens to the youngest daughter of the family. अब खासी का ही बात हो रहा है यहाँ पे, खासी फैमिली में यंगेस्ट डॉटर का क्या होता है, है ना, फैमिली में जो सबसे छोटी बेटी होती है। The youngest daughter of the family inherits all the property and stays in mother's house. जो सबसे छोटी बेटी होती है वो फैमिली की जो सबसे छोटी बेटी होती है वो घर का, मदर का, पूरा फैमिली का सारा प्रॉपर्टी उसको मिल जाता है और वो मदर के ही घर में रहती है, ठीक है। मतलब मदर फादर का देखभाल भी वही करती है, लड़का नहीं करता, और लड़का को कुछ मिलता भी नहीं है, है ना। इंटरेस्टिंग। क्वेश्चन नंबर टू, इसीलिए यही सारे चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए, देखने के लिए हम लोगों को शिलोंग जाना चाहिए, उनके साथ समय बिताना चाहिए, क्योंकि वो लोग वेलकम भी बहुत अच्छे से करते हैं। वो लोग बीटल नट और बीटल का लीव्स, जो पान का पत्ता है उसमें बीटल डाल करके, नट्स डाल करके बीटल के पत्ते में, पान के पत्ते में आप लोगों का स्वागत करेंगे, लोगों का, मेहमान का स्वागत करते हैं वहाँ।
शिलोंग में। His child like approach to the music to music is a living embodiment of Shillong's musical spirit. तो ये लाइन भी बुक से लिया गया है, इसके ऊपर क्वेश्चन पूछा गया है। Whose child like approach is being spoken about, किसका चाइल्ड लाइक अप्रोच है? लो मैजो, जो वहाँ का ओल्ड ग्रैंड ओल्ड मैन जो कहा जाता है जिनको, वो है लो मैजो, तो उनके ही बारे में यहाँ कहा गया है। नंबर बी का क्वेश्चन क्या है? How is he a living embodiment. Embodiment का मतलब क्या होता है? मतलब कोई चीज़ को रिप्रेजेंट करना, कोई चीज़ को मतलब लेकर के चलना, है ना। How is he a living embodiment of Shillong's musical spirit. Since 1972 Majaw has been organising a birthday concert for the legendary Bob Dylan on 24th May every year. 1972 से लगातार मजो क्या कर रहे हैं, वो ऑर्गेनाइज कर रहे हैं बर्थडे, उनका बर्थडे कॉन्सर्ट ऑर्गेनाइज कर रहे हैं लेजेंडरी बॉब डायलन का हर 24 मई को every year. At the age of 74 Majaw continues to perform across the country even today. 74 साल के हो जाने के बावजूद भी मजो कंट्री के डिफरेंट पार्ट में जा कर के वो परफॉर्म कर रहे हैं आज भी। ही चाइल्ड लाइक अप्रोच, उनका जो बचपना वाला जो अप्रोच है म्यूज़िक के प्रति, वो एक लिविंग एम्बॉडीमेंट है of Shillong's musical spirit. Shillong का जो म्यूजिकल जोश है, जो इंथुसियाज्म है, उसको वो आगे बढ़ा रहे हैं इस तरह से। Number C, why is he called the grand old man of rock and roll in Shillong. तो वो इस तरह से म्यूजिक को वहाँ का आगे बढ़ा रहे हैं, इसीलिए तो उनको ग्रैंड ओल्ड मैन कहा जाता है। He earns the title Grand Old Man of Rock and Roll in Shillong due to his extensive experience, wisdom and significant contributions to the rock music scene in the city. उनका इतना योगदान है, एक्सटेंसिव एक्सपीरियंस है उनका, उनका विजडम है, मतलब गुड नॉलेज है उनका, है ना, उनका काफ़ी कंट्रीब्यूशन है वहाँ के रॉक एंड रोल म्यूजिक को, उसको बढ़ावा देने को, इसीलिए तो उनको कहा जाता है ग्रैंड ओल्ड मैन। ओके, अब आता है थिंक एंड आंसर। चलिए पहला क्वेश्चन लेते हैं। Two types of common essays are narrative and expository. तो सबसे कॉमन एसे टाइप में, एसे भी अलग-अलग टाइप का होता है, तो सबसे कॉमन जो है वो दो टाइप है, वो पहला है नैरेटिव एसे और दूसरा है एक्सपोजिटरी एसे। क्या है हम लोग जानेंगे आगे। Find out what defines this two kinds of essay, तो मतलब डेफिनेशन बताना है दोनों का, क्या है ये। Which category does Shillong the rock capital of India fall into explain. और ये जो चैप्टर है शिलोंग का, ये किस कैटेगरी में पड़ता है, ये किस टाइप का एसे है। तो सबसे पहले हम लोग जानेंगे उसका definition. Narrative, narrative essays tells a story और conveys an experience, whereas expository essays explains, describes और इन्फॉर्म्स।
in a clear accessible fashion. मतलब क्या होगा, नैरेटिव एसे जो होता है वो एक स्टोरी बताता है, एक एक्सपीरियंस को कन्वे करता है, ठीक है। मतलब क्या हुआ, मतलब ये हुआ कि नैरेटर जो है खुद नैरेट करता है उसका अपना एक्सपीरियंस। जब भी कोई स्टोरी आप पढ़ते होंगे जिसमें नैरेटर खुद बताता है अपना कहानी, अपना स्टोरी, जैसे the face on the wall वो चैप्टर था, उसमें अपना स्टोरी बता रहा था वो, उसके साथ क्या बीता है वो बता रहा था, है ना। उस तरह का स्टोरी जिसमें नैरेटर जो है वो नैरेट कर रहा है, स्टोरी को सुना रहा है, अपना एक्सपीरियंस बता रहा है, है ना, तो वो नैरेटिव होता है, नैरेटिव एसे। और एक्सपोजिटरी एसे क्या होता है, जो एक्सप्लेन करता है चीज़ों को, डिस्क्राइब करता है उसके बारे में, हर चीज़ के बारे में, और इन्फॉर्मेशन भी देता है, इन्फॉर्म करता है क्लियर एक्सेसिबल फैशन में, जिससे पढ़ने वाले को अच्छे से समझ में आ जाए। तो ये शिलोंग चैप्टर कैसा है, आप सोचो, शिलोंग में कोई नैरेटर है जो कहानी सुना रहा है? नहीं, ऐसा नहीं है। शिलोंग में कोई अपना एक्सपीरियंस नहीं सुना रहा है। शिलोंग जो है वो डिस्क्रिप्टिव फॉर्म में है, इंफॉर्मेटिव फॉर्म में है, वो इंफॉर्मेशन दे रहा है हम लोगों को। शिलोंग का जो चैप्टर है वह डिस्क्राइब वे में किया हुआ है, एक्सप्लेनेशन दिया हुआ है, इसीलिए ये जो चैप्टर है वो डिस्क्रिप्टिव टाइप एसे या फिर आप बोल सकते हैं एक्सपोजिटरी एसे है। Shillong the rock capital of India falls into expository category. Okay, I hope आपको समझ में आ गया होगा। कमेंट जरूर कीजिएगा, आपको कैसा लगा वो आप ज़रूर कमेंट कीजिए, हमें बताइए आपका क्या इशू है, क्या प्रॉब्लम है, हम लोग बात करेंगे उसके ऊपर, और हो सके तो वीडियो भी बनाएंगे, ठीक है। आपको जो समझ नहीं आया वो कमेंट कीजिए, मैं कमेंट में भी आंसर करता हूँ, सबको रिप्लाई करता हूँ। Why do you think Shillong became a hub of western music? Western music किसको बोलते हैं? वेस्टर्न म्यूजिक जो पश्चिमी सभ्यता से लिंक रखता हो, मतलब फॉरेन का जो म्यूजिक है, विदेशी म्यूजिक खास करके। Western music in this north eastern town is a matter of tradition. यहाँ पे वेस्टर्न म्यूजिक बहुत ही ज़्यादा यूज़ होने लगा है, एक ट्रेडिशन की तरह बन गया है। Many bands from different locations frequently visits Shillong. बहुत सारे म्यूजिक बैंड जो है वो शिलोंग में फ्रीक्वेंटली विजिट करते हैं प्रोग्राम और कॉन्सर्ट ये सब ऑर्गेनाइज करने के लिए अलग-अलग पार्ट ऑफ द वर्ल्ड से। And also it is very hard to find a city in India that is as similar to the original blues, rock and roll, death metal, death metal और लैंड लाइक शिलोंग। और पूरे देश में हर जगह कहीं भी आप इस तरह का जो स्टेट है, इस तरह का जगह जो है, इस तरह का सिटी जो है शिलोंग जैसा, बहुत मुश्किल है ढूंढ पाना, ठीक है, जहाँ पे म्यूज़िक को इतना वैल्यूज़ दिया जाता है, रॉक एंड रोल म्यूज़िक ये सबको इतना वैल्यू मिलता है। That is why the people who understand These genres of music find it sensible to play there. इसीलिए जो लोग इस तरह का म्यूज़िक को पसंद करते हैं, इस टाइप के म्यूज़िक को पसंद करते हैं, वो लोग यहाँ जा कर के उसको प्ले करते हैं और वहाँ पे परफॉर्म करते हैं। Question number three, would you like to visit Shillong? क्या आप विजिट करना चाहेंगे शिलोंग? मेरे तरफ से पूछा जाए तो मैं तो ज़रूर विजिट करना चाहूँगा। अभी मेरा लक्ष्य है विजिट करना, मुझे बहुत ही इच्छा हो गया है अब जाने के लिए। Explain with reference to the chapter. Chapter के रेफरेंस में थोड़ा एक्सप्लेनेशन कीजिएगा। Shillong is the beautiful hill station situated in north eastern part of India. ये आपको याद हो जाना चाहिए। शिलोंग एक ब्यूटीफुल हिल स्टेशन है, सिचुएटेड है north eastern part of India में, मेघालय का ये कैपिटल है। Yes, I would like to visit Shillong because of its rich culture, unmatched beauty, awesome weather and music love. तो मैं विजिट करना चाहूँगा शिलोंग को क्योंकि इसका रिच कल्चर है, इसका जो कल्चर है वो बहुत रिच है, इसका ब्यूटी, इसका जो सुंदरता है वो अनमैच्ड है, कोई इसका बराबरी नहीं कर सकता है। वेदर जो यहाँ का है ये तो बहुत ही खुशनुमा वेदर है, ऑसम वेदर है यहाँ पे, और यहाँ जो म्यूज़िक के प्रति प्यार है वो तो काबिल तारीफ़ है। I want to see and know more about three aboriginal hill communities. मुझे ये जो थ्री एब ओरिजिनल हिल कम्युनिटीज़ है, खासी गारोज, खासीज गारोज एंड जैंतियाज, इनके बारे में इंफॉर्मेशन और भी लेना है, मुझे इनके बारे में जानकारी लेना है, इनको करीब से देखना है। मैट्री मैट्रीलिनियल जो कल्चर है खासीज का, उसको मुझे जानना है of the Khasi society. I would like to see and explore pristine Umiam lake to Mawlynnong, Asia's cleanest village. मुझे प्रिस्टाइन उमियम लेक भी देखना है, मावलिननोंग गांव जो एशिया का क्लीनेस्ट क्लीनेस्ट गांव है उसे भी एक्सप्लोर करना है। टू द माउसिनराम, मौसिनराम भी, जहाँ पे मौसिनराम जो है वो वेटेस्ट प्लेस है अर्थ का, सबसे भीगा हुआ, सबसे ज़्यादा बारिश होता है मौसिनराम में। And all the beautiful sites, और बाकी जितने ब्यूटीफुल साइट्स है वहाँ का मैं विजिट करना चाहता हूँ। Velvet question. Responsible travel means travelling in a sustainable way that benefits the place you are visiting. तो रेस्पॉन्सिबल ट्रैवल बताया गया मतलब होता है कि हम लोग ट्रैवल करते हैं, ऐसा ट्रैवल करना जो जिस जगह पे आप ट्रैवल कर रहे हैं उस जगह को बेनिफिट पहुंचाए, नुकसान नहीं पहुंचाए। ठीक है, आपको तो बेनिफिट पहुंचाए, आपको तो रिलैक्स करे ही, लेकिन जिस जगह में घूमने जा रहे हैं उस जगह को भी रिलैक्स करे, उस जगह के लोगों को मदद करे। Express your opinion on why we must travel responsibly. हम लोगों को क्यों रेस्पॉन्सिबल होकर के ट्रैवल करना चाहिए, अपना ओपिनियन बताइए।
तो इसमें मैंने आंसर लिखाया है, किन्हीं बच्चों को बड़ा लगता है आंसर, किन्हीं बच्चों को छोटा लगता है। आप लोग अकॉर्डिंगली, इसमें मैंने तीन पैराग्राफ लिखवाया है, आप अकॉर्डिंगली आपको जो पसंद आए वो आप लिखिए, या फिर आप खुद से भी इसमें ऐड कीजिए थोड़ा अपना मटेरियल, अपना जो सोच है, अपना थिंकिंग है, या मेरा लास्ट वाला जो पैराग्राफ है वो रिमूव कर लीजिए, जो आपको इजी लगे दो पैराग्राफ आप लिख लीजिए, आपका सफिशियंट होगा फाइव नंबर्स के लिए। Responsible tourism includes many types of travel. Responsible tourism में बहुत टाइप का ट्रैवल होता है, all of which aim to minimize tourism negative impact on the environment. तो जितना भी टूरिज्म होता है, सारा टूरिज्म क्या एम करता है कि मिनिमाइज किया जाता है टूरिज्म का नेगेटिविटी, नेगेटिव इम्पैक्ट को। जो जहां हम लोग घूमने जा रहे हैं वहां अगर कोई नेगेटिव इम्पैक्ट पड़ रहा है हमारे घूमने से, तो उस नेगेटिव इम्पैक्ट को कम करना ही मेन उद्देश्य होता है टूरिज्म का, ठीक है। और इन्वायरमेंट पे भी कोई बुरा असर नहीं होना चाहिए, वहाँ के लोकल पीपल जो है उन पे भी कोई बुरा असर नहीं होना चाहिए, वाइल मैक्सिमाइजिंग द पॉजिटिव्स। जबकि हम लोग कोशिश करना चाहिए हम लोगों को कि हम लोग पॉजिटिविटी को बढ़ाएं, पॉजिटिव चीज़ों को बढ़ावा दें, जहाँ भी घूमने जाए उस जगह को फ़ायदा पहुँचाए, उस वहाँ के लोगों को फ़ायदा पहुँचाए। यही मेन उद्देश्य होना चाहिए पॉजिटिव ट्रैवलिंग का। Travelling responsibly means planning trips carefully, है ना। केयरफुली हम लोगों को प्लानिंग ट्रिप्स करना, ट्रिप्स को प्लानिंग करना चाहिए एंड थॉटफुली, सोच समझ करके, सोच विचार करके, so they can both enjoy the experience they seek, जो एक्सपीरियंस वहाँ पे मिल रहा है उसको भी एक्सपीरियंस, उसको भी इंजॉय कर सके, while also having the positive impact on the destination. और साथ ही साथ वो जो डेस्टिनेशन जहाँ विजिट करने गए हैं उसको भी कुछ पॉजिटिविटी मिल जाए, फ़ायदा मिल जाए, और वहाँ के लोगों को भी कुछ फ़ायदा मिल जाए, इन्वायरमेंट को फ़ायदा मिल जाए और वाइल्ड लाइफ को भी कुछ फ़ायदा मिल जाए। Destinations wants us as a responsible traveller. वो जो डेस्टिनेशंस होते हैं, घूमने वाले जगह होते हैं, ट्रैवल प्लेसेस होते हैं, वो हम लोगों को चाहते हैं, हम, हम लोग मतलब रिस्पॉन्सिबल ट्रैवलर्स को चाहते हैं, because we spend our money staying in locally owned hotels. हम लोग अपना पैसा खर्च करते हैं वहाँ पे लोकल लोगों का जो होटल्स रहता है उसमें रह करके, वहाँ का खाना खाते हैं रेस्टोरेंट में, ईटिंग इन रेस्टोरेंट, तो उनको भी पैसा कमाने का एक ज़रिया मिलता है। बाइंग लोकल हैंडीक्राफ्ट्स, वहाँ के लोगों के द्वारा जो बनाया गया हैंडीक्राफ्ट्स होता है, छोटे-छोटे बास्केट्स, बैम्बू का जो बास्केट बनता है, और भी बहुत सारा डेकोरेटिव आइटम्स या हैंडमेड बहुत सारे हैंडीक्राफ्ट्स और भी कुछ होते हैं, कपड़े होते हैं, खादी सामान होता है, खादी का, खादी का मटेरियल, हम लोग वो सब खरीदते हैं तो लोकल पीपल को एक बूस्ट मिलता है, उन लोगों को एक हेल्प मिलता है। Not only we are living More money behind in the pockets of locals. सिर्फ हम लोग उनके पॉकेट में, लोकल लोगों के पॉकेट में पैसा ही नहीं डालते हैं, but we are also supporting the sense of place. बल्कि हम लोग उस जगह जहाँ पे विजिट करने गए हैं उस जगह को भी हम लोग आगे बढ़ाते हैं, प्रमोट करते हैं, उसका प्रमोशन करते हैं, उस जगह को सपोर्ट करते हैं, वहाँ के कल्चर को सपोर्ट करते हैं। It's not about how much money we spend. ये सिर्फ इसका मतलब ये नहीं है हम लोग जो खर्च करते हैं सिर्फ यही नहीं है। It's about where and how we spend it. ये मतलब तब उसका पड़ता है जब हम लोग समझते हैं कि पैसा को कहाँ खर्च करना है और कैसे खर्च करना है। It's not about how much money we spend. इस बात का बहुत वैल्यू नहीं है कि हम लोग पैसा कितना खर्च कर रहे हैं, बल्कि इस बात का वैल्यू है कि हम लोग पैसा को कहाँ खर्च कर रहे हैं और कैसे खर्च कर रहे हैं। ओके, तो हम लोगों को अच्छे से प्लान करके अच्छा जगह पे जाना चाहिए और उस जगह को बेनिफिट पहुंचाना चाहिए। यही है रिस्पॉन्सिबल ट्रैवलिंग। तो ये चैप्टर यहाँ पे ख़त्म होता है। कैसा लगा आपको ज़रूर बताइए। आपको एग्ज़ाम्स के लिए ऑल द बेस्ट और क्लास एट्थ के लिए भी आपको वेलकम रहेगा। क्लास एट्थ का भी सारे वीडियोस बने हुए हैं, आपको फिर भी जो कुछ भी वीडियोस चाहिए होंगे क्लास एट्थ में ज़रूर कमेंट करके बताइए। Topper Brains हमेशा आपके सेवा में लगा रहेगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में और अगले वीडियो में। तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर और फिर से ऑल द बेस्ट।